नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC maker में। एक बार सभी बच्चे जुड़ जाइए और सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। और आज हम डिस्कस करेंगे आपके जो ग्रुप डी का एग्जाम हुआ उसमें जो आपके current affairs के क्वेश्चन पूछे गए। एक बार आप सभी जो बच्चे आज एग्जाम दे के आए हैं वो एक बार जो है हमारे जो नंबर है ऑफिस नंबर व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके अपना जो भी क्वेश्चन उनके याद है वो भेज सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम बच्चे क्वेश्चंस भेज रहे हैं current affairs के। मैं ये नहीं कह सकता कि आप क्यों भेज रहे हैं इतना कम क्वेश्चंस, तो एक बार अगर याद है एक दो क्वेश्चंस वो आप भेजिएगा। तो देखते हैं आज क्या क्या क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए। मैंने आपको कल बताया था कि आपका जो आईपीएल से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो कि आज की शिफ्ट में पूछ लिया गया कि जो इस बार 2022 का आईपीएल संस्करण हुआ इसमें कितने टीमों ने भाग लिया था, ये आप ध्यान रखिएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, इस बार जो आईपीएल का 2022 का संस्करण हुआ इसमें टोटल 10 टीमों ने भाग लिया था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे आईपीएल से और भी आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे पूछ लिया जाएगा कि आईपीएल में जो दो नई टीमें इसमें शामिल हुई, पहले कितने टीमें थी, आठ टीमें थी, इस बार दो नई टीमें इसमें शामिल हुई थी, तो इनके बारे में आपसे पूछ लिया जाएगा। एक थी आपकी गुजरात टाइटन, ठीक है ना, गुजरात टाइटन, ये आपको ध्यान रखना है कौन सी है, एक है गुजरात टाइटन, दूसरा आप ध्यान रखेंगे दूसरी टीम है आपकी लखनऊ सुपर जायंट। कौन सी है? लखनऊ सुपर जायंट। साथ के साथ आप लिखते जाइएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। यहां से आपके क्वेश्चन जो है वो पूछना अब स्टार्ट कर दिया गया है, तो ध्यान रखिएगा दो टीमें इसमें नई ऐड हुई, कौन कौन सी? गुजरात टाइटन और लखनऊ सुपर जायंट। पहला क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि कुल कितने टीमें थी, इसमें आपको ध्यान रखना है टोटल दस टीमें थी। दो जो नई टीमें ऐड हुई ये कौन कौन सी हैं? गुजरात टाइटन और आपका लखनऊ सुपर जायंट। एक चीज आप ध्यान रखिएगा, 2022 में ये आईपीएल का कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया, तो ध्यान रखिएगा ये पंद्रहवें संस्करण का आयोजन किया गया, ये भी आप ध्यान रखेंगे। तीसरा क्वेश्चन आप लिखेंगे कि जो इस बार आईपीएल 2022 में जो आ, संस्करण हुआ ये कौन सा है, ये पंद्रहवां संस्करण है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। पंद्रहवां संस्करण जो है किस टीम ने जीता, तो ध्यान रखिएगा ये गुजरात टाइटन ने जीता, जिसके कप्तान कौन थे? हार्दिक पांड्या, ये भी आप ध्यान रखेंगे कौन थे, हार्दिक पांड्या इसके कैप्टन थे। और आपको ध्यान रखना है कि जो लखनऊ सुपर जायंट है इसके कप्तान कौन थे, तो के एल राहुल इसके कप्तान थे, ये भी आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, एक बार सभी बच्चे बताएंगे कि जो पर्पल कैप थी 2022 का जो सीजन है, सीजन है आईपीएल का, पर्पल कैप किसको प्रदान की गई, जल्दी से एक बार आप बताएंगे। तो हार्दिक पांड्या, हार्दिक पांड्या क्या है? हार्दिक पांड्या ने ये जीता है, ये आप ध्यान रखेंगे। हार्दिक पांड्या इस टीम के कैप्टन थे, गुजरात टाइटन ने ये इसका संस्करण जीता, ये भी आप ध्यान रखेंगे। पहला संस्करण का आयोजन कब हुआ, एक बार सभी बच्चे कमेंट में बताएंगे कि जो पहला संस्करण खेला गया ये कब खेला गया, इसकी शुरुआत कब हुई थी, ये भी आपको बताना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछा जा सकता है कि जो आपकी पर्पल कैप होती है, आपकी जो ऑरेंज कैप होती है, ये किस किस क्षेत्र में दी जाती है, किस खिलाड़ी को दी जाती है। तो ध्यान रखिएगा, चौथा क्वेश्चन आप लिखेंगे, जो आपकी पर्पल कैप होती है ये सबसे ज्यादा जो विकेट लेता है उसे दी जाती है। तो इस बार 2022 के संस्करण में जो सबसे ज्यादा विकेट लिए ये किसने लिए? ये लिए आपके युजवेंद्र चहल ने। युजवेंद्र चहल ने ये सबसे ज्यादा विकेट लिए। कितने विकेट लिए आपसे पूछा जा सकता है, तो टोटल इन्होंने 27 विकेट लिए, ये भी आप ध्यान रखिएगा। 27 टोटल इन्होंने विकेट लिए हैं। ये किस टीम के कप्तान थे, तो ध्यान रखिएगा, ये आपको ध्यान रख, ओ सॉरी, ये किस टीम के प्लेयर थे, तो ये राजस्थान के प्लेयर थे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। दूसरा, ऑरेंज कैप किस खिलाड़ी को दी जाती है? जो सबसे ज्यादा रन बनाता है ये उसे दी जाती है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो सबसे ज्यादा जो रन बनाए किसने बनाए, तो ये जोस बटलर ने सबसे ज्यादा रन बनाए, ये आपको ध्यान रखना है। टोटल कितने रन इन्होंने बनाए ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा टोटल या रन भी एक बार सभी बच्चे कमेंट में बताएंगे। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे, इन्होंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टोटल जो मैच खेले 17 मैच इन्होंने खेले, 17 मैच खेले और इनमें इन्होंने ध्यान रखिएगा 83 तो 4 यानी कि चौके लगाए। कितने चौके लगाए? 83, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और 6 कितने लगाए, तो 6 लगाए इनने 45 इन्होंने 6 लगाए, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और ये भी किस टीम से थे? ये भी राजस्थान रॉयल्स से थे, ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और टोटल जो रन बनाए कि, कितने बनाए, 863 रन इन्होंने बनाए, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो आपसे पूछा जा सकता है कि जो आपका आईपीएल 2022 का संस्करण था, ये पहला मैच किन दो टीमों के बीच खेला गया, तो ध्यान रखिएगा ये जो पहला मैच खेला गया ये किस किस के बीच खेला गया, चेन्नई और कोलकाता की जो टीम है इनके बीच खेला गया। चेन्नई व कलकत्ता टीम के बीच ये खेला गया, ये आप ध्यान रखिएगा। और कहां पर ये मैच हुआ, वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में ये खेला गया। कहां पर? वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में इसका आयोजन किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कहां पर? मुंबई में ये स्टेडियम है। इसके अलावा जो आपसे पूछा जा सकता है कि जो फाइनल मैच था आईपीएल 2022 का, ये फाइनल मैच जो हुआ ये कहां पर हुआ, तो ध्यान रखिएगा जो फाइनल मैच को आयोजन हुआ ये मोंटेरा स्टेडियम में हुआ। कहां पर?
मोंटेरा स्टेडियम में हुआ। ये मोंटेरा स्टेडियम कहाँ पर है? ये गुजरात में है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, जो कि भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम है, ये भी आपको ध्यान रखना है। फाइनल मैच यहाँ पर खेला गया। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको ध्यान रखने हैं। इसके अलावा अगर आ, और भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इसकी वीडियो एक प्रॉपर बना दी गई है, जो SSC maker जो यूट्यूब चैनल है वहां पर जाकर आप सर्च कर सकते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। मोनेरा नहीं मोन्टेरा स्टेडियम, ये आप ध्यान रखना है। पहला मैच किस किस के बीच खेला गया? चेन्नई वो कलकत्ता के बीच खेला गया और वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में ये खेला गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना। पहला जो संस, जो कुल टीम थी कितनी थी? दस टीमें थी, दो नई टीमें इसमें शामिल हुई, गुजरात टाइटन और लखनऊ सुपर जायंट। मैच किसने जीता? आईपीएल का पंद्रहवां संस्करण किसने जीता? ये जीता आपकी गुजरात टाइटन ने, जिसके जो आ, आ, एक तरीका से कप्तान थे वो ध्यान रखिएगा कौन थे? राहुल, हार्दिक पांड्या, सॉरी हार्दिक पांड्या, और इन्हें मैन ऑफ द मैच दिया गया था। क्या दिया गया था? मैन ऑफ द मैच इन्हें दिया गया था, ये आप ध्यान रखिएगा। तो पहला क्वेश्चन स्पोर्ट्स से आपका ये पूछा गया। दूसरा क्वेश्चन आपका ओलंपिक 2022 से पूछा गया। ओलंपिक 2022 से आपका क्वेश्चन पूछा गया कि ओलंपिक 2022 में भारतीय टीम ने, भारतीय किस टीम ने कांस्य पदक जीता है? भारतीय किस टीम ने कांस्य पदक जीता है? एक बार सभी बच्चे बताएंगे कि किस टीम ने कांस्य पदक जीता है। जो आपका टोक्यो ओलंपिक का आयोजन हुआ इसमें कांस्य पदक भारत की किस टीम ने जीता? तो ध्यान रखिएगा ये जीता, आपको ध्यान रखना है, भारतीय हॉकी टीम ने। भारतीय जो पुरुष हॉकी टीम है इन्होंने कांस्य पदक जीता था, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जो हॉकी टीम है ये भी आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा टोटल जो पदक जीते ये कितने जीते? सात पदक टोटल भारत ने ओलंपिक में जीते थे, जिसमें से आपको ध्यान रखना है कि स्वर्ण पदक या गोल्ड मेडल किस खिलाड़ी ने जीता, ये भी आपको पूछा जा सकता है। तो जो गोल्ड मेडल जीता ये किसने जीता? ये जीता आपका नीरज चोपड़ा ने। किसने? नीरज चोपड़ा ने, जो जेवलिन थ्रो के प्लेयर हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो गोल्ड हुआ, दो जीते सिल्वर, दो जीते सिल्वर, किस किस ने ये सिल्वर जीते ये भी आपको ध्यान रखना है। तो पहला खिलाड़ी है आपको जो ध्यान रखना है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू जो वेट लिफ्टर हैं, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। एक क्वेश्चन जो आपसे पूछेगा कि किस कैटेगरी की ये खिलाड़ी हैं, तो 49 केजी यानी कि उनचास किलो वर्ग की ये खिलाड़ी हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। दूसरा जो सिल्वर जीता ये किसने जीता, तो ये रवि कुमार दहिया ने जीता। किसने? रवि कुमार दहिया ने ये मेडल जीता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये रेसलर हैं, कहाँ से हैं? हरियाणा से हैं। एक बार सभी बच्चे बताएंगे कि जो मीराबाई चानू है ये किस प्रदेश की खिलाड़ी है, जल्दी से एक बार सभी कमेंट में बताएंगे। तो 57 केजी में ये रेसलर हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये हरियाणा से हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा चार खिलाड़ी आपको ध्यान रखने हैं, पीवी सिंधु, लवलीना बोरगोहेन, बजरंग पूनिया, ये आप ध्यान रखिएगा। इन्होंने क्या जीता? इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता, ये भी आप एक लिखिएगा। पहला है आपका भारतीय हॉकी टीम जिन्होंने कांस्य पदक जीता, दूसरा है बजरंग पूनिया। बजरंग पूनिया ये किस खेल के खिलाड़ी हैं तो ध्यान रखिएगा, ये भी रेसलर हैं या कुश्ती ये लड़ते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। किस वेट कैटेगरी में इन्होंने मेडल जीता? तो 65 कैटेगरी में इन्होंने मेडल जीता, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, मीराबाई चानू हरियाणा से नहीं है, एक बार सभी बच्चे कमेंट में बताइएगा कि मीरा बानू कहाँ से है। बिल्कुल सही, मणिपुर की एक खिलाड़ी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए, हरियाणा से कौन है? हरियाणा से है आपके नीरज चोपड़ा, बजरंग पूनिया और रवि कुमार दहिया, ये आप ध्यान रखेंगे। दूसरा आप ध्यान रखेंगे जो पीवी सिंधु है, इन्होंने भी इसमें मेडल जीता था, ये भी आपको ध्यान रखना है, पीवी सिंधु बैडमिंटन। ठीक है, और इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे लवलीना बोरगोहेन, लवलीना बोरगोहेन ये क्या है? ये बॉक्सर हैं, इन्होंने कांस्य कांस्य ब्रॉन्ज मेडल जीता, ठीक है ना, कांस्य पदक इन्होंने जीता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। स्पोर्ट्स से आपके काफी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मैंने आपको कल भी बताया था कि जो आईपीएल है इस पे आपको फोकस करना है। आईपीएल से आप क्वेश्चन आपके पूछना स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको जो आईपीएल है ये ध्यान रखना है। दूसरा कॉमनवेल्थ जो है इस पे आपको फोकस करना है। कॉमनवेल्थ की जो वीडियो है, ये दोनों वीडियो आपकी अपलोड कर दी गई है, इसमें जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे वो सारे क्वेश्चन इसमें आपको करा दिए गए। बड़े ध्यान से चीज़ों को आप समझिएगा, ठीक है। इसके अलावा जो क्वेश्चन आपके पूछे गए आज की शिफ्ट में, एक बार देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चन उसमें पूछे गए हैं। एक बार सभी बच्चे बताएंगे कि मई 2022 में नरेंद्र मोदी के मुख्य सलाहकार कौन थे। दो हज़ार मई 2022 में नरेंद्र मोदी यानी कि प्रधानमंत्री जो है हमारे, इनके मुख्य सलाहकार कौन थे? मुख्य सलाहकार आपसे पूछा गया है। एक बार सभी बच्चे बताएंगे कि कौन मुख्य सलाहकार हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपको कराया जा चुका है। आपकी जो current affairs की क्लास होती है ये कब होती है, ध्यान रखिएगा, सुबह छः बजे आपकी current affairs की क्लास होती है, ये आपको ध्यान रखना है। डेली आपकी जो current affairs है वो सुबह होती है, ठीक है। चलिए, वाह मोदी जी वाह, बहुत अच्छे, ठीक है। एक बार सभी बच्चे सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपके रिपीट भी आ रहे हैं, इसलिए आप ध्यान रखेंगे रिपीट क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो जो आपके मुख्य सलाहकार पूछे गए तो ये है तरुण कपूर। कौन है? तरुण कपूर, ये आपको ध्यान रखना है। कौन है? तरुण कपूर। इसके अलावा आपसे पूछा जा सका है कि मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है, ये भी क्वेश्चन आपका ग्रुप डी का जो शिफ्ट है सत्रह, शायद सत्रह या अट्ठारह तारीख की जो शिफ्ट है उसमें पूछा जा चुका है। मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है, ये एक बार आप सब कमेंट में बताएंगे, ठीक है। मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है, ये एक बार जल्दी से कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपसे पूछी गई हैं। बिल्कुल, तरुण कपूर क्या है? मुख्य सलाहकार हैं किसके? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया, ये पूछा गया कि इकतीसवां जीडी बिड़ला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इकतीसवां जीडी बिड़ला पुरस्कार, बिरला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ध्यान रखिएगा ये किसे सम्मानित किया गया, इकतीसवां, ठीक है, जो 2021 का है, ये भी आपको ध्यान रखना है। 2021 का इकतीसवां जो पुरस्कार से सम्मानित किया गया ये किसे किया गया? तो ये है प्रोफेसर नारायण प्रधान। कौन है? प्रोफेसर नारायण प्रधान, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। प्रोफेसर नारायण प्रधान को सम्मानित किया गया इकतीसवां। अगर आपसे पूछ ले कि तीसवां पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया, तीसवां जीडी बिरला पुरस्कार जो कब दिया गया, 2022 में दिया गया, किसे सम्मानित किया गया? तो सुमन चक्रवर्ती को सम्मानित किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। किसे? सुमन चक्रवर्ती को सम्मानित किया गया, बिल्कुल। अनंत नागेश्वर, <clears throat> ठीक है। चलिए, जिन बच्चों का कल एग्जाम है ना, वो जो हमारा ऑफिस नंबर है आपको क्वेश्चन उस पर भेजने हैं। काफ़ी कम क्वेश्चन आप भेजते हैं, पता नहीं क्या इसका रीज़न है, आपके याद नहीं है या आ, क्वेश्चन टफ आ रहे हैं, लेकिन जो क्वेश्चंस का लेवल है वो इजी है। दूसरा आप ध्यान रखेंगे जो 2022 की current affairs है, यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, जिसमें आपको जनवरी जो माह है इस पर फोकस करना है। फरवरी से अभी तक क्वेश्चन पूछे गए हैं, मार्च और मई अप्रैल तक आपके अप्रैल मई तक क्वेश्चन आए हैं, जून जुलाई से अभी क्वेश्चन नहीं आया, ध्यान रखिएगा अभी इस पे आपको फोकस करना है। और सबसे ज़्यादा जो फोकस है वो आपको स्पोर्ट्स पे करना है, जिसमें आपका आईपीएल है, कॉमनवेल्थ है, ये आप ध्यान रखिएगा, और आपका टोक्यो ओलंपिक है, इस पे आपको फोकस करना है। यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं, इसलिए इस पे आपको सॉरी ज्यादा फोकस करना है। चलिए, एक क्वेश्चन जो आपसे पूछा गया, ये पूछा गया कि जनवरी 2022 में उड़ीसा ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट किसने जीता? जनवरी 2022 में Orissa open tournament, Orissa badminton महिला टूर्नामेंट, महिला प्रतियोगिता किसने जीती, ये आपसे पूछा गया। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए थे, जिसमें लक्ष्य सेन था, आपका पीवी सिंधु था, ये भी आपको ध्यान रखना है कौन था, पीवी सिंधु, लक्ष्य सेन इसमें आपका ऑप्शन में था, इसके अलावा आपका साइना नेहवाल था। तो चार ऑप्शन थे और आपको ध्यान रखना है ये किसने जीता, ये पीवी सिंधु ने जीता है, ये भी आपको ध्यान रखना है किसने, पीवी सिंधु ने ये जीता। कहां पर? ये उड़ीसा में हुआ था। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे जो फीफा महिला विश्व कप है अंडर 17, कौन सा फीफा विश्व कप 2022 अंडर 17 इसका आयोजन कहां पर होगा? इसका आयोजन भी उड़ीसा में होगा, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और अभी फीफा जो है, ठीक है ना, इसने भारत की जो फुटबॉल फ्रेंचाइजी है या फुटबॉल संघ है, इस पर प्रतिबंध लगा दिया था, जो कि अब हटा दिया गया है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो ये आपको ध्यान रखना। एक क्वेश्चन और उड़ीसा से पूछा गया था कि जो रज पर्व होता है या राजा पर्व होता है, रज या राजा पर्व ये किस प्रदेश में मनाया जाता है? तो ये उड़ीसा में ही मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये सारे क्वेश्चन आपके हो सकता है कि कल के एग्जाम में रिपीट कर दिए जाएं, इसलिए आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो ये सारे क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं, रिपीटेड क्वेश्चन भी हैं, एक से दो क्वेश्चन आपके रिपीट भी इसमें आ रहे हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक क्वेश्चन और आपसे पूछा गया, इसमें भी आपका पीवी सिंधु ही आंसर था, तो ध्यान रखिएगा ये था आपका Swiss open Swiss open Swiss open badminton tournament 2022 किसने जीता? तो इसमें भी आपको ध्यान रखना है, ये भी पीवी सिंधु ने ही जीता है, ठीक है, पीवी सिंधु, ये भी आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन जो और आपको ध्यान रखना है वो है सैयद ट्रॉफी टूर्नामेंट, यानी कि सैयद सैयद ट्रॉफी टूर्नामेंट ये किसने जीता, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी पीवी सिंधु ने ही जीता था। तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखिएगा। आज के current affairs के क्वेश्चन ये आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। सर मुझे सवाल बताते हैं वो जो आज भी सिर्फ दोस्त के एग्जाम में है, ठीक है। आप जो क्वेश्चंस हैं, आप जो हमारा ऑफिस नंबर है उस पर आप कॉल कर सकते हैं, बता सकते हैं, या व्हाट्सएप करके आप भेज सकते हैं, ठीक है। पीवी सिंधु, तो पीवी सिंधु जो बैडमिंटन है इससे भी क्वेश्चन आपके लगातार पूछे जा रहे हैं। स्पोर्ट्स पे काफ़ी जो क्वेश्चन है वो आपके पूछे जा रहे हैं, इसलिए आपको स्पोर्ट्स को अच्छे तरीके से तैयार करना है, ठीक है। जिनका एग्जाम नहीं हुआ वो अभी से इस चीज़ को फोकस कीजिएगा। जो कॉमनवेल्थ है उस पर आपको फोकस करना है, ओलंपिक है इस पर आपको फोकस करना है, और जो छोटी छोटी ट्रॉफियां हैं या किसी देश में आयोजित कोई ट्रॉफी है उस पर भी आपको लगातार ध्यान रखना है कि क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2021 से एक या दो क्वेश्चन आपका आता है। 2021 से जो current affairs है मात्र एक या दो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, वो भी आपके स्पोर्ट्स या आपके जो सम्मान है, जैसे आपका पद्मश्री सम्मान हुआ, आपका पद्म विभूषण हुआ, आपका पद्मश्री हुआ, ये ध्यान रखना है। भारत रत्न से सम्मान से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है। जो ये एक एनालाइज है ये आपके लिए काफी काम आएगा, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जो अब क्लास होगी आपकी, अजय सर आपकी रीजनिंग की क्लास लेंगे, जो आपके आज एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए उनसे रिलेटेड चीजें आपको बताएंगे, ठीक है। तो अजय सर आपकी जो क्लास लेंगे अब रीजनिंग की क्लास लेंगे। दूसरा आप ध्यान रखिएगा, जो current affairs की क्लास होती है ये सुबह छः बजे आपकी current affairs की क्लास होती है।
आपको क्लास में अटेंड होना है, आना है। आपको नोटिफिकेशन जाए या ना जाए, लेकिन जो current affairs है सुबह छः बजे और नौ बजे आपकी मैथ की क्लास होगी, ठीक है। ग्यारह बजे आपकी जीके जीएस की क्लास होगी, दो बजे आपकी हिंदी की क्लास होगी जो आपकी टारगेटेड है एसएससी जीडी के लिए और आपके यूपी पुलिस पैट के लिए और आपका जो यूपी ट्रिपल एससी है इसके लिए, ये आप ध्यान रखिएगा। नौ बजे आपकी मैथ की क्लास होती है जो बेसिक से कराते हैं अजय सर, ठीक है। आठ बजे, सॉरी आठ बजे क्लास होती है, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। चलिए।